हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे top 10 movies on share market. आज की वीडियो में मैं सिर्फ 10 नहीं बल्कि 4 बोनस मूवीज भी बताने वाला हूँ, यानी टोटल 14 मूवीज का ये वीडियो रहने वाला है। तो अगर आपने अभी तक कभी Share Market के बारे में सुना होगा या Share Market के ऊपर कुछ भी आपको जानकारी होगी या Share Market में आप डील करते हो, तो आपको ये सारी मूवीज देखने में बहुत ज्यादा मजा आएगा। और ये मूवीज देखने के बाद आपके रगों में भी वो खून दौड़ने लगेगा कि भाई मुझे भी Share Market में जाके पैसा लगाना है और रातों रात करोड़पति बनना है। तो क्या गाइस, ये वाकई में सच है कि रातों रात Share Market से लोग करोड़पति बन सकते हैं? तो अगर आपको ये जानना है कि Share Market क्या है, ये कैसे वर्क करता है, इसमें हमको एंटर करना है तो क्या करना है, तो इसके ऊपर मैंने पूरा का पूरा एक चैनल नया बनाया हुआ है मेरे खुद के नाम से। ये रहा वो चैनल, इस चैनल का नाम है Makarand Bandri और इस पर अभी फिलहाल 4 वीडियोस में डाल चुका हूँ। और ये उनके लिए है जो बिगिनर्स है, जिनको Share Market में अभी एंटर करना है। तो आपको Share Market के रिलेटेड कुछ भी सवाल रहे उस चैनल की किसी भी वीडियो पे जाके पूछ लीजिए, मैं उसका जवाब दूंगा या फिर उसके रिलेटेड वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा। खैर, अभी चलते हैं हमारी Share Market की मूवीज वाली वीडियो पे। इस वीडियो की लिस्ट में 10th number पे आती है मूवी बाजार। बाजार मूवी है एक स्मॉल टाइम स्टॉक ट्रेडर की, जिसका नाम रहता है रिजवान अहमद, और इसको बंबई में जाके शकुन कोठारी से मिलना है और शकुन कोठारी जैसा बड़ा बिजनेसमैन बनना है। शकुन कोठारी इस फिल्म में एक ऐसा कैरेक्टर दिखाया गया है जो Share Market से पैसे कमा के रातों रात करोड़पति बना हुआ है। और इस शकुन कोठारी का रोल प्ले किया है एक्टर सैफ अली खान ने और रिजवान अहमद का रोल प्ले किया है रोहन मेहरा ने। और सच बताऊं तो रोहन मेहरा का ये डेब्यू था, ठीक ठाक रोल किया है, लेकिन ये फिल्म स्पेसिफिकली मुझे पसंद आती है सैफ अली खान की एक्टिंग के लिए। और इस फिल्म में जिस तरीके से Share Market को दिखाया गया है, पहली बार Share Market को इतना इन डिटेलिंग और Share Market में किस तरीके की ट्रेडिंग होती है, किस तरीके से टिप्स दी जाती है, इन सारी चीजों के ऊपर फर्स्ट टाइम दिखाया गया था। लेकिन अभी के समय में यानी 2024 में ये फिल्म थोड़ी फीकी पड़ती है, लेकिन फिर भी अगर आपको Share Market के ऊपर बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है तो इस फिल्म को आप जरूर से देखिए। इसीलिए इसमें 9 नंबर की मूवी आती है the humming project. ये मूवी जो है हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेडिंग और ultra low latency direct marketing के ऊपर बनाई गई है। अब ये हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेडिंग क्या होता है ये जानने के लिए आपको एक छोटी सी चीज समझना जरूरी है कि अगर क्या होगा, जो रिजल्ट आप जब ऑनलाइन मार्केट खोल के बैठते हो Share Market का और आपको जो रिजल्ट दिख रहा है वो 20 मिली सेकंड, मैं सेकंड की भी बात नहीं कर रहा हूँ, सेकंड का भी 20वां हिस्सा में अगर आपको पता चलता है कि कौन से शेयर का भाव ऊपर जाने वाला है और कौन से शेयर का भाव नीचे आने वाला है, उतने से मिली सेकंड से कितना फर्क पड़ सकता है और उसके रिलेटेड क्या कोई टेक्नोलॉजी बनी है और वो बनाई गई है तो किस तरीके से बनाई गई है और उसके वजह से किस तरीके से Share Market में मैनिपुलेशन हो सकता है और कैसे लोग साल में कुछ नहीं तो अरबों खरबों रुपया कमा सकते हैं, वो इस फिल्म में दिखाया गया है। और जो भी एक्सपर्ट्स है जिन्होंने ये फिल्म देखी है उन्होंने कहा ये फिल्म बहुत हद तक उन सारी चीजों के करीब पहुंचती है। यानी इस फिल्म में आपको Share Market का एक अलग पर्सपेक्टिव देखने को मिल सकता है, तो इस वजह से इस फिल्म को आप एक चांस जरूर दीजिए। इसी लिस्ट में 8 नंबर पे आती है एक कोरियन मूवी जिसका नाम है मनी। ये मूवी में हमारा जो मेन हीरो है ये Share Market में एक छोटा सा ब्रोकर बनता है और ब्रोकर का काम करके अपने क्लाइंट्स इकट्ठा करने की कोशिश करते रहता है और सपने बुनते रहता है कि Share Market में मुझे बड़ा आदमी बनना है। और ऐसे में इसका कांटेक्ट होता है एक खतरनाक आदमी से, और जब वो उससे कांटेक्ट करता है तब उसको एहसास नहीं होता है कि सामने वाला बंदा कितना खतरनाक है, लेकिन वो उसको कुछ ऐसी डील्स करने को बोलता है जिसके लिए हमारा हीरो तैयार हो जाता है। अब उसके बाद उसकी जिंदगी में किस तरीके का बदलाव होता है, क्या होता है, वो आपको अगर जानना है तो इस फिल्म को आप जरूर से देखिए। One of the finest Korean finance thriller ये फिल्म है। इसके बाद 7वें नंबर पे जो मूवी आती है, इस मूवी का नाम है बॉयलर रूम। इस मूवी में दो एक्टर आपको स्पेसिफिकली आपकी नजर खींचने का काम करेंगे। एक है बेन एफ्लेक जो हमको DCU की मूवीज में बैटमैन का रोल प्ले करते हुए दिखा है, और एक है जो सेकंड लीड में है जिसका नाम है विन डीजल। विन डीजल किस चीज के लिए पॉपुलर है बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम सभी फैमिली है। तो खैर ये फैमिली वाला ड्रामा शुरू होने से पहले विन डीजल और बेन एफ्लेक ने एक ऐसी फिल्म में काम किया था। ये फिल्म की कंसेप्ट कुछ इस तरह से रहती है कि एक कॉलेज ड्रॉप आउट लड़का रहता है जो कसिनो में काम करते रहता है, लेकिन कसिनो में काम करते करते उसको समझ में आता है कि अगर मैं ट्रेडिंग सेक्शन में गया तो मैं रातों रात बहुत ज्यादा अमीर बन सकता हूँ। और ये एक टीम तैयार करता है और ये Share Market की डीलिंग्स कराने लगता है और फिर ये लोग वहां पे घमासान पैसा कमाने लगते हैं। अब उसके बाद क्या होता है, क्या ये कंसिस्टेंटली वो पैसा कमा पाते हैं और वो पैसा कमाने के लिए इनको किस तरह की जद्दोजहद करनी पड़ती है, अगर आप Share Market से रिलेट करते हो। देखिए फिल्म थोड़ी पुरानी है, 2000 साल की है, यानी आज से 24 साल पहले बनी थी, लेकिन ये फिल्म उस वक्त के टाइम पीरियड को ध्यान में रख के अगर आप देखोगे तो आपको बहुत ज्यादा मजा देने का काम करेगी। इसके बाद 6 नंबर पे आती है दो इंडियन फिल्में। सबसे पहले छठे नंबर पे आपको देखनी है फिल्म the big bull. अब ये फिल्म आप में से कई लोगों को ऑलरेडी पता ही होगा कि Harshad Mehta के ऊपर आधारित है, लेकिन इस फिल्म में जो Harshad Mehta का कैरेक्टर रोल प्ले कर रहा है उस कैरेक्टर का नाम चेंज किया गया है, लेकिन इसका रोल अभिषेक बच्चन ने बहुत अच्छे से निभाया। अब देखिए ये फिल्म रिलीज हुई थी एक सीरीज के बाद, अगर आप Harshad Mehta के फैन हो तो आपको पता ही होगा कौन सी सीरीज की बात कर रहा हूँ। खैर उसके आगे वीडियो में बात करेंगे, लेकिन उसके वजह से इस फिल्म को थोड़ा क्रिटिसाइज किया गया। लेकिन आप इंडिविजुअल इस फिल्म को वो सीरीज ध्यान में रखे बगैर अगर देखोगे तो आपको देखने में बहुत ज्यादा मजा आएगा। One of the finest Abhishek Bachchan का परफॉर्मेंस है इस फिल्म में, और इस फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे एक आम आदमी इतना बड़ा ट्रेडर बनता है और फिर वो गवर्नमेंट के खिलाफ एक छोटी सी बात बोल देता है तो कैसी उसकी जिंदगी कहाँ से कहाँ चली जाती है, वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। और अभिषेक बच्चन को मद्देनजर रख के एक फिल्म आपको मैं और सजेस्ट करूंगा। हालांकि इस फिल्म का Share Market के साथ डायरेक्ट उतना कनेक्शन नहीं है, हालांकि Share Market की कुछ चीजें आपको इस फिल्म में जरूर देखने को मिलेगी। इस फिल्म का नाम है गुरु।
ये 2007 में आई थी, लेकिन इस फिल्म में अभिषेक बच्चन ने जो रोल किया है, मेरे ख्याल से उसने अपने पूरे करियर का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस इस फिल्म में दिया है। और ये फिल्म भी बेस्ट थी धीरूभाई अंबानी के ऊपर। धीरूभाई अंबानी यानी मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी के पिताजी। लेकिन इस फिल्म में भी धीरूभाई अंबानी का डायरेक्ट नाम का इस्तेमाल नहीं किया गया है, इसलिए धीरूभाई की जगह गुरु भाई ऐसा इस्तेमाल किया गया है। और जहां पे धीरूभाई अंबानी को दो बेटे थे, यहाँ पे गुरु भाई को दो बेटियां होती है। और उसी तरीके का लगभग स्ट्रगल और लगभग कैसा एक आम आदमी मुंबई में आता है और बिजनेस में अपनी इतनी बड़ी पकड़ बनाता है, और वो पकड़ बनाते वक्त उसको Share Market का सपोर्ट लेना ही पड़ता है, क्योंकि बिना पब्लिक सपोर्ट के आप कभी भी ऊपर नहीं जा सकते। ये बात पकड़ के जब वो अपनी कंपनी यानी धीरूभाई अंबानी की रिलायंस थी, तो इसमें इसकी कंपनी का नाम रहता है शक्ति, तो इस शक्ति को वो पब्लिक करता है और उसके बाद उसका किस तरीके से संघर्ष होता है और किस तरीके से वो पुराने बिजनेसमैन के साथ अपने आप को सबसे आगे रखने की कोशिश करता है, वो अगर आपको देखना है ये फिल्म जरूर से देखिए। इसके बाद पांचवें नंबर पे आपको फिल्म देखनी है। इस फिल्म का नाम है इक्विटी। भाई फिल्म के नाम में ही इक्विटी है, इक्विटी यानी शेयर्स को कहा जाता है। इस फिल्म में एक ऐसी औरत की कहानी दिखाई है कि जिसने 9 बैंकों को पब्लिक किया है, यानी प्राइवेट बैंक्स थी उनको पब्लिक करके उनके शेयर्स मार्केट में लाए हैं। और आज के टाइम पे वो स्ट्रगल कर रही है, वो और किसी बैंक्स को या किसी कंपनी को पब्लिक नहीं कर पा रही है, क्योंकि उसी शहर में एक लेडी प्रोसिक्यूटर यानी सरकारी वकील आई हुई है जो व्हाइट कॉलर क्रिमिनल्स को पकड़ने की कोशिश कर रही है। तो क्या ये जो हमारी मेन हीरोइन है जो 9 कंपनियों को पब्लिक कर चुकी है, वो लीगल वे में करी है, इलीगली की है, इसमें कुछ घपला है या क्या होता है, क्या वो आगे किसी कंपनी को पब्लिक कर पाती है या ये जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है ये उसको पकड़ने का काम करती है, क्या होता है क्या नहीं होता है, वो सब आपको जानना है तो इस फिल्म को देखिए। आईपीओ किस तरीके से लॉन्च किए जाते हैं, उसके पीछे क्या क्या स्ट्रेटजीज लड़ाई जाती है, ये अगर आपको जानना है तो ये फिल्म आपको one of the finest film लगेगी। इसके बाद चौथे नंबर पे आती है एक नहीं दो मूवीज। फर्स्ट मूवी का नाम ही है Wall Street. एंड जैसे हमारे बंबई में दलाल स्ट्रीट होता है, वैसे अमेरिका में Wall Street होता है। तो फिल्म का नाम ही Wall Street दिया है और ये फिल्म स्पेसिफिकली बनाई गई है इनसाइडर ट्रेडिंग के ऊपर, यानी कंपनी में कुछ बहुत बढ़िया चीज होने वाली होती है तो उसकी टिप पहले ही ले लो और वो टिप हमारे पास आने के वजह से उस कंपनी के शेयर खरीद के हमारे पास रखो ताकि जब भाव बढ़े तो हम अच्छे दाम में बेच सके। तो उस कंसेप्ट के ऊपर ये फिल्म बनाई गई है। इस फिल्म में माइकल डगलस ने बहुत बढ़िया रोल प्ले किया है। माइकल डगलस को इस फिल्म के लिए उनका पहला और आखिरी ऑस्कर अवार्ड मिला है। और इसी का सीक्वल आया था जिसका नाम है Wall Street Money Never Sleeps. अभी Wall Street में कुछ एक ऐसी घटना हो जाती है जिसके वजह से हमारे जो माइकल डगलस का कैरेक्टर है उसको कुछ साल के लिए Share Market से दूर रहना पड़ता है। फिर जब वो Share Market में वापस लौटता है तो उसका सन इन लॉ यहाँ पे काम कर रहा है और उसका इस्तेमाल करके वो वापस से कुछ ऐसी हरकतें करने की कोशिश करता है। तो क्या अब की बार वो वापस कामयाब हो पाता है या नहीं हो पाता है, वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। और इसके बाद थर्ड नंबर पे मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन फिल्मों के बारे में बताऊंगा। ये तीनों फिल्में आप देखोगे तो आपको पूरा 2007 और 8 में जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था वो कैसे आया था, उसके पीछे की वजह क्या थी, वो समझ में आसानी हो जाएगी। इसमें की सबसे पहली फिल्म है the big short. अब जिनको Share Market के बारे में नहीं पता है मैं बता दूं, शॉर्ट का मतलब होता है सेल करना, बिग शॉर्ट यानी बहुत बड़े पैमाने पे किसी ने शॉर्ट किया है। क्या शॉर्ट किया है ये मैं अगर वीडियो में बताऊंगा तो आपको फिल्म देखने में मजा नहीं आएगा। और इस फिल्म में लीड रोल जिस एक्टर ने प्ले किया, हालांकि इस फिल्म में बहुत सारे एक्टर हैं, लेकिन स्पेसिफिकली मैं तारीफ करना चाहूंगा क्रिश्चियन बेल की, क्योंकि क्रिश्चियन बेल वो एक्टर है जिसने जस्ट उसके पहले Batman Begins, the Dark Knight और the dark night rises में सुपर हीरो वाला रोल प्ले किया था और यहाँ पे बिल्कुल ही अलग किस्म का रोल प्ले किया है। मतलब स्टार्टिंग में जब आप उसको कैमरे पे देखोगे तो आपको पहचानने में कंफ्यूजन हो जाएगा कि क्या ये वाकई में वो बंदा है जिसने बैटमैन रोल प्ले किया है, और इसमें बिल्कुल ही अलग किस्म का रोल प्ले किया है। और उसकी एक्टिंग भी देखोगे तो मजा आएगा। और इसमें टोटल एक नहीं लगभग 3-4 स्टोरी लाइन चलती रहती है और वो एक दूसरे से इंटरकनेक्ट है और उसके वजह से कैसे क्राइसिस आता है वो आपको बताया गया है। इसके बाद दूसरी फिल्म देखो जो थर्ड नंबर पे मैं बता रहा हूँ, टू बिग टू फॉल। ये HBO Max पे टीवी मूवी आई थी। अगर आप the big short देखने के बाद इसको देखोगे तो आपको the big short में कुछ कुछ चीजें अगर नहीं समझ में आई होगी तो उसको बहुत अच्छे से इस फिल्म में एक्सप्लेन किया गया है, क्योंकि मैंने दोनों फिल्में बैक टू बैक देखी तो मुझे समझने में बहुत ज्यादा आसानी हुई। और जो तीसरी मूवी है, इस मूवी का नाम है मार्जिन कॉल। अब हालांकि मार्जिन कॉल जो है वो उसी क्राइसिस के टाइम पे एक कंपनी की किस तरीके से 24 घंटे के अंदर, मतलब जब वो डाउनफॉल आता है, जब वो साइमन ब्रदर्स वाला क्राइसिस घटता है और मार्केट एकदम से क्रैश होता है, तो 24 घंटे के अंदर एक कंपनी की मीटिंग होती है, बोर्ड मीटिंग, और उसमें वो लोग किस तरीके का डिस्कशन करते हैं और किस तरीके के डिसीजंस लिए जाते हैं, वो अगर आपको जानना है तो इस फिल्म को देखिए। तीनों भी फिल्म है वो 2007 और 8 के क्राइसिस से जुड़ी हुई है और एक दूसरे से थोड़ी बहुत कनेक्टेड है। 100% तो मैं नहीं बोल सकता, लेकिन आपको अगर उस क्राइसिस की एकदम जड़ तक जाना है तो ये तीनों फिल्में देखो, आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। अब इसके बाद सेकंड नंबर पे मैं आपको एक फिल्म की नहीं बल्कि एक सीरीज की बात बताने वाला हूँ। और आप अगर Share Market के बारे में थोड़ी सी भी जानकारी रखते हैं या आपको थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है तो शायद ही पॉसिबल है कि आप में से किसी ने ये सीरीज नहीं देखी हो। इस सीरीज का नाम है स्कैम 1992। ये Harshad Mehta के ऊपर उनकी बायोग्राफी बनाई गई थी और इसमें दिखाया गया था एक सिंपल सा गांव से आया हुआ लड़का कैसे रातों रात करोड़पति बन जाता है सही में, और कैसे SBI bank को मैनिपुलेशन करके अपने आप के फायदे के लिए ट्रेडिंग करता है, लेकिन उसी के साथ साथ वो कई लोगों का भी फायदा कर रहा था। लेकिन एक छोटी सी गलती उससे हो जाती है और उसके वजह से फिर उसका डाउनफॉल शुरू हो जाता है। अगर Share Market के जानकार होंगे तो आपको Harshad Mehta के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी तो होगा। इस सीरीज में आपको पूरा इन डेप्थ जानकारी बताया गया है और one of the finest Indian history की ये वेब सीरीज मानी जाती है। अभी आप सोच रहे होंगे मैंने इतनी तारीफ की है तो भाई फर्स्ट नंबर पे किसको रखा है। इस मूवी का नाम है the Wolf of Wall Street. The Wolf of Wall Street कहानी है जॉर्डन बेलफोर्ट की। जॉर्डन बेलफोर्ट को आप अमेरिकन Harshad Mehta जरूर कह सकते हो, ठीक है। ये बंदा इतना करप्ट था, ये बंदे ने इतना पैसा Share Market से कमाया और जो भी पैसा कमाया वो इलीगल तरीके से कमाया, और इसने खुद अपनी पूरी किताब लिखी और उस किताब के ऊपर ये प्रॉपरली फिल्म बनाई गई है। लेकिन इस फिल्म को देखने से पहले एक बहुत बड़ा डिस्क्लेमर सुनिए, इस फिल्म में सेक्सुअल सीन्स भर भर के डाले गए हैं। यानी मैं यहाँ तक कहना चाहूंगा कि इस फिल्म का जो मेन हीरो है लियोनार्डो डी कैप्रियो, जिसने जॉर्डन बेलफोर्ट का रोल प्ले किया है, उसका जो ओपनिंग सीन है ना भाई साहब, वही अगर आप आपके फैमिली के या मम्मी के सामने देखोगे ना तो आपके सर पे आपकी मम्मी आलू बुखारे बना लेगी। अब आलू बुखारे क्या होता है नहीं पता है, गूगल करके देख लीजिए। लेकिन मेरे हिसाब से अब तक मैंने जितनी भी Share Market के ऊपर मूवीज देखी है उसमें की फाइनेस्ट मूवी ये है। इस फिल्म में जिस तरीके से लियोनार्डो कैप्रियो ने एक्टिंग की है और मेरा one of the finest director Martin Scorsese ने जिस तरीके से डायरेक्ट किया है, भाई साहब देखने में मजा आ जाता है। और ये वो फिल्म है, इस फिल्म में पहली बार मैर्गोट रोबी को सबसे बड़ा ब्रेक मिला था। हालांकि मैर्गोट रोबी ने 2-3 फिल्में की थी, लेकिन इस फिल्म में, अब मैं आपको बताऊंगा नहीं वो सीन जब आपके सामने आएगा तो आप पागल हो जाओगे। तो उसके बाद इसने सबका अटेंशन ग्रैब किया और उसके बाद ये हार्ले क्वीन वगैरह जैसे रोल प्ले करके आज दुनिया भर में मशहूर हो चुकी है। लेकिन ये उसकी फिल्म थी जिसके वजह से वो आइडेंटिफाई की गई। तो यही रही हमारी टॉप 10 Share Market की वीडियो। आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपने इनमें से कौन कौन सी मूवीज देखी है, आपकी फेवरेट कौन सी है वो भी बताइएगा। और कोई मूवी अगर आपको पसंद है लेकिन मैं बताने से रह गया तो कमेंट करके वो भी बता दीजिएगा। अब मिलते हैं और एक ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।